Guys welcome back to my channel. ये वीडियो क्लास फ़र्स्ट के लिए है, जिसमें मैं आज आप लोगों को चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू hathi challam chal समझाऊँगी। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे, ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चों इम्पोर्टेंट चैप्टर है। तो यहाँ क्या बताया गया है, hathi challam chal। Challam chal का मतलब क्या होता है? आगे चलना। कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम, यानी होदा क्या होता है? जो, जिसमें बच्चे बैठते हैं उसे क्या कहा जाता है? होदा कहा जाता है। तो बच्चे कहते हैं कि हल्लम हल्लम होदा, हम हाथी के होदे में बैठे हुए हैं और हाथी आगे चल्लम चल्लम यानी चल रहा है। हम बैठे हाथी पर, बच्चे कहाँ बैठे हैं? हाथी के होदे में। हाथी हल्लम हल्लम यानी हम हाथी पर बैठे हैं और जो हाथी है वो हल्लम हल्लम वो आराम आराम से चल रहा है। इसकी लंबी लंबी सूंडें फटाफट पत्थर पत्थर, यानी इसकी सूंड को बताया गया है जो फटाफट है, यानी और उसे फट्टर फट्टर भी बताया गया है, क्योंकि जो हाथी की सूंड होती है वो कैसी होती है? बहुत लंबी सी होती है, इसलिए बोला गया है। याद रखेंगे सभी बच्चे, लंबे लंबे दांत खटाखट खट्टर खट्टर, क्योंकि जो उसके दांत होते हैं वो कैसे होते हैं? खूब लंबे लंबे होते हैं, इसलिए इसे क्या बोला गया है? खटाखट खट्टर खट्टर। भारी भारी मूंड मटकता झम्मम झम्मम, यानी मूंड क्या मुंह, जो इसका मुंह है वो बहुत बड़ा होता है, काफ़ी बड़ा होता है, इसके दांत बड़े होते हैं, इसकी सूंड भी बहुत बड़ी होती है, इसलिए इसके मुंह को बताया गया है, यानी ये मुंह को अपने मटकता है, इधर से उधर करता है, झम्मम झम्मम। आगे बढ़ते हैं, हल्लम हल्लम होता हाथी चल्लम चल्लम, यानी हम इसके होदे में बैठे और हाथी आगे चलता चला जा रहा है, यानी चल्लम चल्लम। आगे बढ़ते हैं, आगे बोला है कि पर्वत जैसी दे थुलथुली थल्लल थल्लल, जो हाथी होता है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। जब हम हाथी पे बैठते हैं तो हमारा दिल दहलने लगता है, एक हमें डर सा लगने लगता है। हालर हालर दे हिले जब हाथी चलम, यानी हम लोग हिलने लगते हैं जब हाथी आगे चलता है, क्योंकि हाथी काफ़ी बड़ा होता है। खम्बे जैसे पाँव धपाधप बढ़ते खम्मम, उसके पाँव की बात की गई है, उसके पाँव क्योंकि हाथी के पैर बहुत मोटे और भारी होते हैं, जब वो चलते हैं तो वो धपाधप चलते हैं और थम्मम पड़ते हैं। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम, अगेन हम इसके होदे में बैठे हैं और ये आगे चलता जा रहा है। हाथी जैसी नहीं सवारी अगड़ बगड़, तो यहाँ बच्चे क्या बोलते हैं कि हाथी जैसी सवारी कहीं नहीं है, अगड़ बगड़।
पीलवान मुच्छन पुच्छन बैठा है बांधे पकड़। पीलवान कौन होता है? जो बच्चों को हाथी की सवारी करा रहा है। ये रहा बच्चों, ये क्या है? पीलवान पुच्छन जो पगड़ी बाँध के बैठा हुआ है। ये आप लोगों को याद रखना है। आगे बोला है बच्चों, बच्चे बैठे बच्चे बीच सभी हम डगम डगम, यानी बच्चे जो हैं वो सभी पीछे बैठे हैं और वो हिल रहे हैं। जब हाथी चलेगा तो क्या होगा? मूवमेंट होगी। हल्लम हल्लम होता हाथी चल्लम चल्लम। अगेन हम होदे में बैठे हैं हाथी के और हाथी आगे चल रहा है। दिन भर घूमेंगे हाथी पर हल्लर हल्लर, यानी बोला है कि हम सारा दिन हाथी की सवारी करेंगे, उस पर घूमेंगे जैसे हल्लर हल्लर। हाथी दादा ज़रा नाच तो थल्लर थल्लर। यहाँ हाथी को बच्चों ने बोला है कि ज़रा नाच तो हाथी थोड़ा थल्लर थल्लर करके, यानी हिल हिल करके। इसके बाद बोला है हाथी अरे नहीं हम गिर जाएँगे घम्मम घम्मम, यानी बच्चे कहते हैं अरे नहीं हाथी मत नाचना क्योंकि हम तुम पे बैठे हैं, अगर तुम नाचोगे तो हम नीचे गिर जाएँगे। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम। अगेन बोला है बच्चों कि हाथी के होदे में बच्चे बैठे हैं और हाथी आगे चलता जा रहा है। चैप्टर बच्चों फिनिश होता है। अब इसके बाद क्वेश्चन आंसर है जो मैं आप लोगों को इसी वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। आगे बढ़ते हैं। आगे बोला है हाथी मेरा साथी, बताओ तो जाने। तो आपको बताना है, जैसे यहाँ बताया गया है कि ये हाथी की पूंछ है। अब ऐसे ही बताना है कि ये हाथी के क्या हैं, हाथी के कान हैं। जहाँ जहाँ आपको एरोज दे रखी हैं और बॉक्स दे रखे हैं वहाँ आपको नाम लिखने हैं। और नाम आप किस तरीके से लिखेंगे, सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे। इसे हम क्या कहते हैं, जो इसके ऊपर का पार्ट है होदा कहा जाता है, जिसमें बच्चे जो हैं वो बैठते हैं। इसके अलावा ये क्या है, हाथी के लंबे लंबे से बड़े बड़े कान हैं। ये क्या है, हाथी की पूंछ, तो आप पूंछ लिखेंगे। और ये कौन बैठा हुआ है, जो हाथी को, जो बच्चों को हाथी की सवारी करा रहा था, यानी पीलवान पुछवन। आगे क्या बोला है, जो आगे जो इसके हाथ में है ये स्टिक, इसे क्या बोला गया है, अंकुश, यानी जिसे ये इसे गाइड करेगा। गाइड किससे करेगा, हाथी को। आगे बढ़ते हैं, इसके यहाँ दे रखे हैं पाँव, यानी इसे क्या बताया गया है, पाँव बताया गया है, यानी बच्चों पैर। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है।
नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं। आपको कविता को पूरा करना है। कविता पढ़कर बताओ। hathi challam challam सूंड, यानी इसकी सूंड को क्या बताया गया था? सूंड को इसकी फट्टर फट्टर बताया गया था। तो आप क्या लिखोगे? फट्टर फट्टर। नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं। नेक्स्ट में क्या बोला है? डैश दांत। दांत को क्या बताया गया था? खट्टर खट्टर। तो आप लोग यहाँ क्या लिखोगे कि खटाखर खट्टर खट्टर दांत। याद रखना है सभी बच्चों को ये, प्लस आप लोगों को ये लिखना भी आना चाहिए। आगे पढ़ते हैं। सूंड की या सूंड के बारे में क्या बोला गया था इसकी? तो सूंड को क्या बताया गया है? लंबी लंबी सूंड। आंसर क्या लिखोगे आप? लंबी लंबी सूंड। आगे देह के बारे में बताना है किसकी देह के बारे में क्या बताया गया। देह को इसकी कैसा बताया गया है? थुलथुली थल्लम थल्लम, क्योंकि जो हाथी होता है वो बहुत लंबा चौड़ा होता है। इसके पाँव को कैसा बताया गया है? धपाधप जैसा बताया गया है। इसके अलावा बच्चे के बारे में लिखना है कि बच्चे को क्या बताया गया है। जो बच्चे हैं उन्हें बोला गया है डग्गम डग्गम, यानी वो उस पर बैठे हैं और हिल रहे हैं, खूब मज़े कर रहे हैं। तो यहाँ से चैप्टर बच्चों होता है फिनिश। इसके बाद मैं नेक्स्ट चैप्टर अपनी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगी।